नमस्काव स्वागत आप सभी का एरियल न्यूज में बिना देरी की आई शुरुआत करते हैं फटा वडंदाज में खबरों की करीब 40 दिनों से दिल्ले की सिमाओ पर सेफरों किसान केंदर सरकार द्वारा बनाये गए तीन करशी कानूनों के खिलाफ धर्णे पर बैठे हुए हैं केंदर करशी मंदी नरेंदे सिंग तोमने बुद्वार को उमिर जताई है कि किसान संग अठनों से शुकरवार को होने वाली वारता में विवाद का समधान निकल जाएगा तो मैंने कहा कि उन्हें उमीद है कि आंदोलनकारी किसान संग भी किसानों की बहतरी के लिए सोचेंगे और समधान के लिए खास भूमी का निभाएंगे देश की सरवोच अदालती मुध्वार को उत्तरप्रदेश और उत्राखंड में लागो विवादित लव जिहाद कानूनों पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है हलांकि इस मामले में सुप्रेम कोर्ट सुनवाई के लिए तैयार हो गया है और चार हफते बाद इसकी सुनवाई की तारिक भी दे दी गई है कोईड वैक्सिन का दूसरा ड्रायरन आठ जनवरी को पूरे देश के सभी जिलों में होगा वैक्सिनेशन के लिए पहला ड्रायरन 28 और 29 दिसंबर को देश की चान राजियों में कुछी जगों पर किया गया था इसके बाद 2 जनवरी को पूरे देश में पहला ड्रायरन सभी राजु के कुछ जिलों में किया गया था तो वहीं पूरे देश में कोविड वैक्सिन का दूसरा ड्रायरन आठ जनवरी को किया जाएगा पंजाब पहला ऐसा राजय बन गया है जो पाचवी से कक्षबारी तक के स्कुल खोलने का निर्णे ले चुका है पंजाब के शिक्षा मंत्री विजय इंदर सिंगला ने बुध्वार को अभिभाकों की मांग पर राजय सरकार ने गुरुवार से सभी सरकारी, सैमी गवर्मेंट और निजी स्कुलों को खोलने का फैसला लिया है देश में बर्ठलों का खत्रा बड़ा पिछले दस दिनों में भारत की कई राजयों में लाखो पक्षिम्रत मिले हैं कम से कम राजय हिमाचल प्रदेश, मध्यर प्रदेश, कैरल और राजस्थान में बर्ठलों की पुष्टी कर दी गई है जिसके बाद इसके संक्रमन को फैलने से रोखने के लिए देश के अन्यर राजय भी अलट हो गए है कैंदर ने तमिलनाडू सरकार से सिनेमा गरों में 100% दर्शक शमता वाला आदेश वापस लेने को कहा बता दे कि तमिलनाडू की इके पलानी सामी सरकार ने 4 जनरी को सिनेमा हॉल पर लगी 50% दर्शक सीमा को हटा कर पूरी ख्रमता के साथ खोलने के अनुमती देदी थी लेकिन कोरोना के मामलों में इज़ाफा होनी की आशन का जटाते हुए कैंदर सरकार ने राज्य सरकार से इस मंजूरी को वापस लेने को कहा है पूरो राश्टबटी प्रणग मुकरजी की हाली प्रकाशित नई किताब The Presidential Years में प्रधान मंतिर नरंद्र मोधी के साथ उनके खटे मिठे रिष्टों की दास्तान भी है इस किताब में सोनिय गांधी और प्रधान मंतिर नरंद्र मोधी समयट कई नेताओं का जिक्र करते हुए कई चोकाने वाली बाते भी लिखी गई है नेपाल में सियासी संगराम के बेच 14 जनवरी को नेपाली विदेश मंतिर प्रधीप ग्यावली भारत दौरे पर नई धिल्ली आएंगे भारत नेपाल के बीच संयुकतायों की यह चछटी बैठक होगी साथी दौनों देशों की बीच कहीं एहम समझोतों की भी उमीच जताई जा रही है विदेन की प्रधान मंत्री बोरिस जॉनसन ने कोरोना वारस के नए स्ट्रेंड से पैदा हुए संकट के बढ़ते रहने के कारण 26 जनवरी की गंतंत्र दिवस समहारों पर भारत की अपनी निर्धारित यात्रा रद्ध कर दी है साथी ब्रधान मंत्री मोदी से महामारी की स्थती की कारण दौरा रद्ध करने के लिए खेद प्रकट किया है वहीं आउंको बता दे कि पूरों केंद्रे मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता शर्षी थरूर ने एक ट्वीट कर केंद्र सरकार को गंतंत्र दिवस परेट को रद्ध करने का सुझाव दिया है शर्षी थरूर ने ब्रिटिश पीम बॉरिस जौनसन का भारत दौरा रद्ध होने का हवाला देते हुए ये बात कही वर्ष उनिस सुतयासी विश्व कप विजेता टीम के पूरू भारती कप्तान कपिल दिव उधभार को 62 वर्ष के हो गए उनके जन्म दीवस पर सचिन तैंदुलकर और विराट कोहली समेट कई दिगजों ने उन्हें बदाई दी है आज फिलाल इतना ही देश की तमाम खबरों से अबडेट रहने के लिए आप देखते रहिए